है शरद, अब क्योंकि मैं कह रही हूं कि अब हम इंटरवल में खड़े हुए हैं, दो सौ बहत्तर के मैजिकल नंबर से ज्यादा सीटों पर वोटिंग हो चुकी है और ये इंटरवल जो है इसमें तीन फेज की वो वोटिंग है जिस पर ग्यारह और चार दिन बाद जो आंकड़े जारी हुए वो बढ़ भी गए, साठ फीसदी से छियासठ फीसदी हो गए। और आज भी हम वोटिंग परसेंटेज पर जब बैठकर बात कर रहे हैं तो बहुत सारे इंडिकेशन समझने की कोशिश कर रहे हैं और चार सौ पार का नारा आज फिर बुलंद हुआ है।
बिल्कुल।
तो कहां खड़े हैं अभी तीसरे फेज की वोटिंग के बाद?
हम्म, हम्म। तो मुझे, मुझे लगता है कि जब ये जो बौखलाहट दिख रही थी प्रधानमंत्री के भाषणों में और जो पूरा रवैया जिस तरीके से हुआ और जिस तरह से हिंदू मुस्लिम किया फर्स्ट टू फेजेस के बाद, तो बहुत चिंता ये दिख रही थी उनकी और उन्हें दिखने लगा था कि वोट में बढ़-, बढ़ोतरी नहीं हो रही, यानी कि सीट्स की बढ़ोतरी जो उम्मीद कर रहे थे, और ये नैरेटिव जब बिल्ड हो गया कि अब, अब मोदी 400 पार की बात नहीं करते हैं, अब तो तीन सौ, तीन सौ बहत्तर की भी बात नहीं करते हैं, तो ये मामला डगमगा रहा है, इनको खुद लग रहा है, एहसास हो गया है। उस नैरेटिव को काउंटर करने के लिए ये फिर से उस पे 400 की बात करिए।
नहीं, लेकिन आज प्रधानमंत्री ने फिर चार सौ पार की बात की। कल अमित शाह ने चार सौ पार की बात की थी आंध्र प्रदेश में।
वही मैं कह रहा हूं, वही मैं कह रहा हूं, वो इसीलिए करी है, इसीलिए, इसी, इसीलिए मैं वही कह रहा हूं, इसीलिए करी है क्योंकि जब ये बात बहुत फैल गई कि अब 400 पार की बात नहीं कर रहे हैं, तो ये रीइंफोर्स करने के लिए कि नहीं नहीं वो तो है, ये कवर अप है।
हम्म हम्म
और इसको क्योंकि बात बड़ी साफ है, आज ये तय, आज के समझ लीजिए तीन फेजेस में ये तय हो गया है कि किस डायरेक्शन में जा रहा है ये चुनाव।
हाँ, किस डायरेक्शन में जा रहा है शरद?
बिल्कुल, मतलब ये आपने जो बात कही तो उसको बात बहत्तर की फिगर, ये मुझे लगता है कि नम-, ये डायरेक्ट मेरी नजर में जो मेरा असेसमेंट है कि BJP के नंबर्स नीचे आ रहे हैं और BJP के गेन का कोई, कोई सवाल ही नहीं है, जहां जहां उम्मीद थी उन्हें और जहां जहां इनके सैचुरेशन पॉइंट था उनमें सब में नीचे आ रहे हैं।
हाँ हाँ हम्म
वहां पे जहां ये सोच रहे थे कि बढ़ोतरी हो जाएगी वहां पे भी बहुत डाउटफुल है। और BJP के नंबर्स कितने गिरेंगे ये आज की डेट में कहना मुश्किल है, बट ये निश्चित है जिस तरीके के स्टेट वाइज स्टडी किया है हमने और जो इंफॉर्मेशन गैदर करी है उसके बेसिस पे निश्चित रूप से नीचे गिर रहे हैं और ये चिंता का विषय है। और इसको काउंटर करने के लिए देखिए, offence is the best form of defence, ये फिर से 400 का नैरेटिव बिल्ड किया जिससे लोगों को ये ना लगे कि हम तो हम डूब रहे हैं।
हम्म हम्म
तो इसलिए ये इनकी ये बार बार ये चिंता का रिफ्लेक्शन है, ये बौखलाहट का रिफ्लेक्शन है जो इसमें आ रहा है। और ये मुझे लगता है कि आज के बाद, और ये आपने बहुत अच्छा कहा, ये तो अलग, हालांकि अलग विषय है कि किस तरीके से इलेक्शन कमीशन ग्यारह-ग्यारह दिन लगाता है बताने में कि 6% और वोटिंग हो गई, इसके पीछे भी कुछ ना कुछ दाल में काला जरूर होगा, और क्योंकि वरना कोई वजह नहीं है।
हम्म
आजकल के जमाने में जब आपके पास ईवीएम्स हैं, ये बैलेट पेपर के जमाने की बात हो सकती थी।
हाँ,
और दूसरी बात दूसरी बात ये जो बात आई कि प्रधानमंत्री को क्यों रिजॉर्ट करना पड़ा ये पूरे टोटल हिंदू मुस्लिम पे, ये ठीक है, कई बार विपक्ष भी हैंडल दे देता है, जैसे लालू प्रसाद यादव ने जिस तरीके का स्टेटमेंट दिया बिल्कुल गलत, बिल्कुल गलत है, क्योंकि ये तो कोई नहीं एक्सेप्ट करेगा उसे इस बात को कि हम पूरा पूरा
हम्म। नहीं, लेकिन शरद, हम ये कहते हैं कि हिंदू मुस्लिम पर हिंदू मुस्लिम पर हिंदू मुस्लिम पर चुनाव पहली मर्तबा नहीं आया ना। हिंदू मुस्लिम पर तो 2017 से लेकर 2022, 2019 हिंदू मुस्लिम पर तो चुनाव आते रहे।
नहीं नहीं इतने स्तर कभी नहीं गिरा गरिमा,
जल्दी से अगर 10 सेकंड में कुछ कह पाए तो।
नहीं नहीं, लेकिन लेकिन इतना ज्यादा गिरावट, इतनी ज्यादा इतनी ज्यादा गिरावट कभी नहीं आई नैरेटिव बिल्ड करने में प्रधानमंत्री द्वारा, जिस तरीके की भाषा का इस्तेमाल।
हाँ, लेकिन क्या हम हर बार यही बात करते हैं?